गुड मॉनिंग दोस्तों मैं विने कुमार आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं UPSC परिक्षा ऑनलाइन क्लासेस में दोस्तों आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं साथ जून 2021 के करेंट अफैर कोश्चन को और बहुत ही बहतरीन कोश्चन के साथ में वीडियो लेकिया हूं और जो नौ जून वाली वीडियो है वो भी मैं आज ही आपको अपने चैनल पर प्रोवाइट कराऊंगा दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को और वीडियो सुरू करने से पहले मैं कहना चाहूंगा चैनल को जिसने सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन को प्र प्रवेश परिक्षाओं के तैयारी में मदद के लिए मुख्यमंत्री अनुप्रती कोचिंग योजना किस ने शुरू की है तो यहां पर देखिए आपके चार ओप्षन है ठीक है इन चारों में से आपको आंसर देना है उत्तर प्रदेश पंजाब उत्राखंड और आपका र याद रखेगा राजस्तान अच्छा दोस्तों उत्तर प्रदेश ने भी कोचिंग योजना शुरू की ती जिसमें क्या किया रगा था बच्चों को आईए स्पीसियस लेवल की कोचिंग फ्री में दी जाएगी ठीक है आपको योजना का नाम कमेंड करके हमें कमेंड बॉक फिर से हमारे चार अप्शन है उत्तर प्रदेश पंजाब उत्रहखंड उत्तरकणल राजिस्थान तो यहां पर देखी उत्तरप्रदेश के दौर इस योजना का लक्ष रखा गया और यहां पर इस योजना है आधितिनाद के द्वारा की गई जिसमें विश्व परियावरण के दिन को एहमियत देते वे यहाँ पर 300 रख्ष लगाने की घोशना की गई दोस्तो वन महत्सव यानि कि हम इसको कह सकते हैं वानिकी करन उत्तव यह मनाया जाता है जुलाई के पहले सप्ता में मनाया जाता है और 2021 में इसको कब सुरू किया जाएगा जिसके कारण यहाँ पर जो 300 मिलियन पौदे लगाने का लक्ष रखा गया है इसको पूरा किया टास्क फोर्स और दो जीनोम अनुक्रमन लगाएगा तो देखें यहाँ पर आपका पॉंडिचेरी गोवा दिल्ली और जम्मुकिश्मी यानि कि आपका जो अंसर है वो क्या हो जाएगा दिल्ली हो जाएगा ठीके तो दिल्ली ने क्या कराया यहाँ पर बाल चिकिस्ता टा जोग्षाला बनाई जाएगी दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केज्रिवाल है किस पाटी से बिलॉंग करते हैं या आम आधमी पार्टी से बिलॉंग करते हैं साती साथ अकर आप राज्यपाल की बात कर रहें तो राज्यपाल यहाँ पर कौन है शिरी अनिल बैजल ठीक है तो कौन है शिरी अनी अनिल बैजल चौथा कोशन है दोस्तों हमारा कोरोना वाइरस संकर्मन से अनात बच्चों को 100 प्रतिशत यानि की पूरी तरीके से फ्री ठीक है उन्षुल्क माफी देने की घोषना किसने की है तो यहाँ पर चार ओप्षन है आपके ठीके ए बी सीटी में देखे जे एन यू है डी यू है बी एच्यू या इन में से कोई नहीं तो देखे इन में से कोई नहीं वाला तो आंसर नहीं होगा यहाँ पर आपका आंसर जाएकर डी यू ठीक है दिल्ली उनिवरस्टी ने ऐसी खोशना किये कि वह जो भी चैनात हुए उनकी छो फीज है वो हंड़िट परसंड यहाँ पर क्या होगी माफ कर दी जाएगी अगला कोश्चन है दोस्तो कोश्चन अबर पांच भारत ने पिछले 6 वर्षों में अपने वन और व्रक्षो के आवरण में कितने प्रतिशत वृद्धी दर्ज किये तो य कि भारत को वनों वाला देश खा जाता है और भारत में मद्य प्रदेश को क्या कहा जाता है वनों का राज्य मतलब कि सबसे ज्यादा जो वन है वो मद्य प्रदेश में पा जाता है अगर आप से कोशन पूछ ले कि वन अनुसंधान केंद्र कहां पर है तो याद रखिएग सबसे जादा सम्रित है जिसमें 70% देख सकते हैं बाग पाई जाते हैं जिसमें प्रदीशत देते हैं जिसमें उतल्य प्रेज़ और भारत में यहाँच क्योंब मिलेंगर हैं यहां पर बहुत बड़ी जीत के साथ ममता बनर जी तीसरी बार यहां पर मुख्यमंतरी के लिए नियुक्त की गई है तो तुरुन मुल्क कॉंग्रेस का राष्ट्रिय महासर्चिव किसको बनाए गया है तो पहला है आपका सायोनी घोस दूसरा अभिशेग बनर जी तीसरा है सुब्रोथ पक्षी और चौथा जो option है वो ममताब एनर्जी कौन है पश्चिम मंगाल की थीक है मुख्यमंतरी है सुब्रोथ मनर जी तो जो थे वह तीमसी के मतलब कि जो टीमसी थे इसके राष्ट्रे महासर्चिव थे और इनके बाद अब बनाया गया है किसको अभिशेक बेनर्जी को तुरुण मूल कॉंगरिस का राष्टे सचिव निक्त किया गया है ठीक है अच्छा आगे बात करते हैं भारत ने पेट्रोल में 20 प्रतिशत एतनौल मिश्रण प्राप्त करने की लक्ष तिति को पांच वर्स से बढ़ा कर कब तक के लिए कर दिया गय अगर आप से कहें कि भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा तेल आयतक है तो यह भी बहुत बढ़िया है क्योंकि 85% जो भारत है वो विदेशों से तेल का आयात करता है पिचासी परसेंट जो हम तेल का इस्तमाल करते हैं इंडिया में उसका केवल 15% ही घरेलू होता है बा अगला कोशन ने 6 जून 2021 को ऑपरेशन ब्लू स्टार की 37 वर्ष कार्ट मनाए गई ऑपरेशन ब्लू स्टार किस से संब्बन देते तो देखे पहला अप्शन है अडल भीहरी बाच पई दूसरा अप्शन है सरदार मन्होन सिंग तीसरा अप्शन है सिरीमती इंद्रा एक जून से आठ जून के बीच में और 1984 की यह घटना है एक जून से आठ जून के बीच में इसको चला गया अब यहां पर देखे पर देखें कौन था उस वक्त प्रांहें हरमंदर जिसको हम बोलते हैं स्वण्ड मंदित दीखें अम्रिस सर में हरमंदर साहिब कहले या स्वण्ड मंदित कहले इसके कॉंप्लेक्स में जो आतंगवादी छुपए हुए थे इनको बाहर निकालने के लिए नियकर वाही की गई ठीकें यहाँ पर तो हर्मिंदर साहिब में कुछ आतंगवादी थे जिनको निकालने के लिए यहां पर क्या करा गया गोलिया चलवाई गई इसी को हम क्या कहते हैं सुत्राखंड के द्वारा पुलिस फोर्स के द्वारा एक लाग पौधे लगाने की यहां पर घुष्टना की गई है और काफी अच्छा है ऐसा होना चाहिए ठीक है कोश्च नमबर टैन है दोस्तों कथन कथन में दीखे लिखा है एन एच आर सी मानवा धिकार आयोग ने सभ क्या रहा है दोस्तों 2011 की जंगर्णा में 75 प्रतिशत पीवी टीजी एस की संख्या यानिकि जो कमजोर गरीब वर्ग के लोग है उनकी बात करता है वह एक लाग से कम हो गई है तो देखिए यहां पर पहला वाले स्टेटमेंट बिल्कुल सही है और साथी साथ दूसरा वाल वीडियो देली के लिए माफी चाहता हूं और अब वीडियो आपको डेली मिल जाएगे ठीक सुबह साथ बजे तो बैने रहेएगा मेरे चैनल पर और कमेंट करके बताएए आपको वीडियो कैसा लगा बाई बाई धन्यवाद देखते रहे मेरे चैनल को